Hello Virgo, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेकर आई हूँ और हम यहाँ देखने वाले हैं no contact situation. Let's see क्या है आपके लिए, डिवाइन क्या गाइड करती है और आपके पार्टनर की क्या फीलिंग्स है और वो वो क्या सोच रहे हैं, क्या नेक्स्ट स्टेप होगा। आइए देखते हैं। द टेम्परेंस, ओके, दो कार्ड्स चाहिए थे। Three of pentacle, five of pentacles, okay, bottom है थ्री ऑफ कप्स। ओके, यहाँ पे ऐसा लग रहा है कोई सीक्रेट एडमायर है किसी का, ठीक है, या कोई थर्ड पार्टी में है, कोई प्यार करता है, छुप छुप के प्यार करता है, ऐसी कोई एनर्जीज है। हम देख लेते हैं, क्लैरिटी मिल जाएगी। आप किसी को पसंद करते हो लेकिन उसको भी कोई पसंद करता है। अगर मेल आप देख रहे हो, शायद आप अपनी पार्टनर को पसंद करते हो लेकिन आपको पता चला होगा कि आपके पार्टनर का कोई पास्ट है या उसका कोई और पर्सन है, ठीक है, जिसको वो पसंद करती है या प्यार करती है चुप चुप के, कोई है फ्रेंडली लव, या कह लो उसका बेस्ट फ्रेंड आप दोनों के बीच में चीज़ें ख़राब करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, या कोई है जो उसको चाहता है, उसे भी नहीं पता है, या तो उसे पता है कि वो उसे चाहता है बट वो उसके साथ एज अ फ्रेंड रहना चाहती है, आपके साथ एक रिलेशनशिप में रहना चाहती है, जिसकी वजह से भी इश्यूज़ हो रहे हैं। या आपको पता चला है कि उसका कोई पार्टनर है सीक्रेटली जो उसको लव करता, मतलब वो अभी तक सीक्रेट रहा है। तो हो सकता है ये सारी चीज़ें आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स लेकर आई हूँ। पर कुछ एक चीज़ मुझे दिख रहा है कि शायद आप दोनों के बीच में ये रिलेशनशिप है बट बात नहीं बन रही। मतलब ऐसा नहीं कि ये कोई थर्ड पार्टी की वजह से ख़राब हुआ हो। एक तो कुछ लोग के लिए थर्ड पार्टी की वजह से, कुछ लोग के ऐसा लग रहा है कोई थर्ड पार्टी नहीं, बट आप ही दोनों में नहीं बन रही है और आप दोनों में है अच्छी चीज़ें, मतलब आप soulmate हो, इमोशंस हैं, लव भी है दोनों के बीच में, बट ओपिनियंस के क्लैशेस की वजह से आप दोनों के बीच में ये डिफरेंसेस आ रहे हैं और आप दोनों अलग हो, बात नहीं कर रहे हो, चीज़ें ख़राब हो गई हैं। ओके, थ्री ऑफ कप्स है तो थर्ड पार्टी है, सिर्फ आप दोनों का रिश्ता नहीं है, और लोग भी इसमें इन्वॉल्व हैं इस रिश्ते में। दस लोग दस बातें, द लवर्स का कार्ड है यहाँ पर, कोर्ट हाउस है। शायद वर्गो आप किसी के साथ कोई कोर्ट केस लड़ रहे हो, हाँ आप लोग लवर्स रहे हो एंड ये पर्सन आपके बारे में सोचता भी बहुत है, या आप इस पर्सन के बारे में सोचता है बहुत है, ऑफिशियल पर्सन। ये हो सकता है कोई गवर्नमेंट जॉब करने वाला पर्सन हो या कोई ऑफिशियल पर्सन हो, या फिर ये कोई बहुत पावरफुल पर्सन है, जो भी है, ठीक है। आप सोचते हो उस पर्सन के बारे में, ये भी सोच या ये सोचता है आपके बारे में। अगर फीमेल्स आप देख रहे हो तो ये पर्सन आपके बारे में सोचता है अभी भी, ठीक है। एंड मेल आप देख रहे हो तो शायद आप इस पर्सन के बारे में सोचते हो, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कोर्ट हाउस यहाँ पे ज़रूर आप दोनों का कुछ क्लैशेस चल रहे हैं, कोर्ट हाउस में कुछ चल रहा है, ऐसा कुछ चल रहा है और शायद आप दोनों अलग होना चाहते हो, बट कहीं ना कहीं आप लोग का वो जो जो सॉफ्ट वाला है ना, वो अभी भी है। ये लवर्स का आना, टेम्परेंस का आना, ये कार्ड ऐसे ही नहीं आ रहा। लवर्स, टेम्परेंस, आप दोनों के रिश्ते में कोई बात है अभी भी, आप लोग लव बर्ड्स हो, ठीक है। और अगर एक दूसरे की तरफ वो अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करो, शायद आपका रिश्ता बच सकता है। या फिर मैं देख रही हूँ कि इसने लवर्स के चक्कर में इसका कोई और कहीं और आपके पार्टनर का रिलेशनशिप चल रहा था, वो किसी और से अट्रैक्ट हो रहा था या किसी और के लिए बना हुआ है, इस वजह से आप दोनों के बीच में सेपरेशन हो रहा है। ये किसी और को चाहता था, इस वजह से इसने आपसे दूरी बनाना शुरू की, क्योंकि किसी और के लिए फीलिंग्स रखने लगा था। ये भी चांसेस हैं, ठीक है। हम और जानेंगे इनको क्या शिकायत है आपसे वर्गो। कोई बात नहीं। Conversation, I want to call you and hear your voice. Okay, ये पर्सन आपको डेस्परेटली याद करते हैं, पसंद करते हैं, प्यार करते हैं, वो आपको लवर्स की तरह देखते हैं। ये तो आपसे प्यार करते हैं, हो सकता है आपको इनसे कुछ इश्यूज हो, क्योंकि ये तो पहला ही कार्ड कन्वर्सेशन के आ गई है, तो आपसे बात करना चाहते हैं, आपकी आवाज़ सुनना चाहते हैं वर्गो। ओके, ये अब आपका डिसीजन, आपको क्या करना। Runner, I don't want to run any more. अब वो आपसे और दूर नहीं भागना चाहते हैं। ओके ओके, हो सकता है ये इस कोर्ट का केस को बंद करना चाहते हैं। हो सकता है उन्होंने आपसे स्पेस ली हो कुछ समय के लिए, क्योंकि उस रिश्ते में कुछ सही नहीं चल रहा था, बट अब वो आपसे बात करना चाहते हैं, अब आप आपसे और दूर नहीं भागना चाहते। बहुत जल्दी हो सकता है रीयूनियन हो जाए। ओके वर्गो, ठीक है, बहुत जल्द आपका रीयूनियन होगा, बात हो जाएगी, क्योंकि जो भी आप दोनों के बीच में हुआ इससे आप दोनों ही बहुत अफेक्टेड हो, दोनों ही खुश नहीं हो, क्योंकि आप दोनों ही लवर्स हो, ठीक है। एंड आप दोनों के ओपिनियन क्लैशेस मैच नहीं हुए तो आप लोगों ने इतना बड़ा फैसला ले लिया कि कोर्ट हाउस तक चले आए, या चीज़ें ठीक नहीं गई आप दोनों के बीच में, ठीक है। ओके, आइए देखते हैं और क्या है कि पर्सन आपके बारे में क्या फील करता है। हमें जहाँ तक देख पा रहे हैं शिकायतें तो कुछ नहीं, इसने हो सकता है कुछ समय के लिए स्पेस लेना चाह चुकी आप दोनों के बीच में सही नहीं लग चल रहा था चीज़ें, और ये आपसे भाग रहा था या चीज़ों से भाग रहा था, बट अब वो नहीं चाहता भागना, ये आपसे बात करना चाहता है, आपकी आवाज़ सुनना चाहता है, और ये पर्सन आपसे रीयूनियन चाहता है। We will always come back to each other. Let's see क्या फीलिंग्स है। वर्गो, मुझे लगता है कि आपको इनको एक मौका देना चाहिए, शायद ये आपसे बात करना चाहता है या आपके पास आना चाहते हैं। लेट्स सी क्या है। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड, क्या फीलिंग्स है इस पर्सन की। पहला कार्ड यहाँ पे फाइव ऑफ पेंटिकल्स। इसे पता है आप दोनों के बीच कुछ सही नहीं चल रहा है और आप दोनों का रिश्ता परफेक्ट नहीं है एंड शायद झगड़े और नाराज़गी बहुत ज़्यादा है और सिर्फ आप ही नहीं, मैंने कहा थर्ड पार्टी इन्वॉल्व है तो उन, उनके वजह से भी हो हो रहा है ये चीज़ें। सन बस इसको अभी भी कुछ ना कुछ, ये कार्ड भी आया है, इनको अभी भी कुछ ना कुछ इसमें गुंजाइश दिखती है। आप दोनों के बीच में कुछ लेसन्स हैं जो हो सकता है इस पर्सन ने ले लिया और इसने कुछ चीज़ें समझ लिया, रियलाइजेशंस कर लिए और ये अभी भी शायद इस चीज़ के लिए चाहता है, सोचता है कि अभी भी इस रिश्ते में कोई बात है और आप, आपके लिए वो इमोशंस वो फील करता है। इसे पता है कि आप दोनों का रिश्ता परफेक्ट नहीं है, टॉक्सिक है, या फिर कह लो कि लड़ाइयाँ हमारे बीच ज़्यादा होती हैं, अगर हम साथ रहे तो हम लड़ेंगे, बट कहते हैं ना कुछ लोग होते हैं जो साथ में रह भी नहीं पाते लेकिन एक दूसरे के बिना भी नहीं रह पाते, तो ये रिश्ता कुछ उस तरीके का कह सकते हैं बन सकता है। एंड शायद आ, मुझे दिख रहा है कि अगर आपने इन्हें कोई चीट किया है तो शायद इस चीज़ को माफ़ करने के लिए रेडी हैं, ठीक है, आपको एक मौका देने के लिए रेडी हैं। और अगर इन्होंने आपको चीट किया है और उनको ऐसा लग रहा है कि अब आप उन्हें कभी माफ़ नहीं करोगे और इन्हीं चीज़ों की वजह से आप दोनों के बीच झगड़ा हुआ है, पर ये अभी भी कोई होप नहीं खोए हैं इस रिश्ते में। इन्होंने इनसे इनसे जो गलती हुई है उन्होंने ये लेसन लिया है, इन्होंने सीखा है इस रिश्ते से कि अब शायद इनको इस तरह की गलती नहीं करनी चाहिए। लेट्स सी और क्या है यहाँ पर। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड। इनका नेक्स्ट स्टेप भी देखेंगे क्या होगा वर्गो आपकी तरफ। फाइनेंस, हो सकता है फाइनेंस एक इशू आप दोनों के रिश्ते के बीच में रहा हो, ठीक है, या आपका कुछ इशू रहा हो फाइनेंस को लेकर। क्रॉस रोड, आप दोनों के रास्ते अलग हो चुके हैं। सिंक्रोनिसिटी, हो सकता है कुछ चीज़ें हैं जो आप दोनों को एक दूसरे से कनेक्ट करने की कोशिश कर रही हैं बार बार। सिंगल, हो सकता है आपके पार्टनर अभी भी सिंगल हैं, किसी को डेट नहीं कर रहे हैं। ब्रेकअप, वो तो समझ में आ रहा है। अगर किसी और के साथ रिलेशनशिप में थे तो हो सकता है उनके साथ उनका ब्रेकअप हो चुका है और ये सिंगल हैं। फैमिली, फैमिली इश्यूज़ हैं, फैमिली बिटवीन द लाइंस, ये आप दोनों के बीच में कुछ और लोग इन्वॉल्व हैं, सिर्फ ये रिश्ता आप दोनों के बीच का नहीं है। हम देखते हैं आपके पार्टनर का नेक्स्ट स्टेप क्या होगा। Universe please guide, next step क्या होगा। फाइनेंसेस, अपने पर ध्यान देना, सेल्फ लव करना, finances, the emperor, okay, ah two of cups. इस रिश्ते को बचाने की कोशिश करना, इस चीज़, इस, इस रिश्ते के लिए फाइट करना, इस रिश्ते को वापस पाना, उसके लिए हर कोशिश करेंगे। ओके, हो सकता है कोर्ट केस में आप नहीं चाहते इनके साथ रिश्ता, लेकिन वो चाहते हैं। आप इन्हें डाइवोर्स देना नहीं चाहते, लेकिन मतलब आप इनको डाइवोर्स देना चाहते लेकिन ये नहीं देना चाहते हैं, क्योंकि ये तो अपनी तरफ से पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं रिश्ते को बचाने की, तो फिर कहाँ कमी हो रही है? क्योंकि ये रीयूनियन भी चाहते हैं, ये आपसे बात करना भी चाहते हैं, तो फिर आप क्यों नहीं बात कर रहे हो? क्योंकि ये तो चाहते हैं आपके साथ रिलेशनशिप, आपके साथ ये हैप्पीनेस, फैमिली।
अच्छी लाइफ। हो सकता है अगर ये पर्सन, हो सकता है आप दोनों की फैमिली शादी के लिए नहीं मान रही है और इस वजह से आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स आई हैं, तो ये लड़ेगा आप अपनी फैमिली से आपसे मैरिज करने के लिए। ये कोशिश करेगा अपने फादर को मनाने की, चाहे मेल और फीमेल से फ़र्क नहीं पड़ता, पर ये कोशिश करेगा कि आप दोनों का रीयूनियन हो जाए, आप दोनों फिर से एक हो जाओ, आप दोनों मिल जाओ। ओके, लेट्स सी और क्या गाइडेंस है आप लोगों के लिए यहाँ पर, स्पेशली वर्गो आपके लिए क्या गाइडेंस है यूनिवर्स की तरफ से। ठीक है, आइए देखते हैं क्या गाइडेंस है। पहला कार्ड लेते हैं, क्या है? लॉन्ग डिस्टेंस। हो सकता है आप लोग एक दूसरे से लॉन्ग डिस्टेंस में बिल्कुल बात नहीं कर रहे या दूर ही रहते हैं, लॉन्ग डिस्टेंस का रिलेशनशिप आप लोग का रहा है। हार्ट ऑन लॉक, ओके, वो नहीं चाहते अभी कि आप उनके लाइफ में इजली एंटर करो। लीप ऑफ फेथ, थोड़ा सा विश्वास रखा गया है इस रिश्ते में, आपके पार्टनर तो रखता है, चाहे उसने बड़े अपने, हो सकता है ये इसलिए सिंगल भी है, इसने किसी को अपने लाइफ में आने ही नहीं दिया। लव एंड मैरिज, येस, हो सकता है आप लोग की लव मैरिज पॉसिबल है। इंट्यूशन, येस, प्यार भी है और मैरिज भी हो सकता है। आप में से काफ़ी लोग प्यार भी करते हो और मैरिज में भी उस पर्सन के साथ। हो सकता है आप लोग लिटिल मीटअप जल्द ही मिलो एक दूसरे से, कुछ समय के लिए बातचीत हो, मिलना हो। Key to my heart, oh my god, lock and key, yes, you are soulmates. देख रहे हो, इसीलिए लवर्स का कार्ड आया है और आप पहले हो जिसमें लवर्स का कार्ड आया है। मैनिफेस्टिंग, ओके, हो सकता है ये पर्सन आपको मैनिफेस्ट कर रहा है। लव लेटर, हो सकता है इसने कुछ प्यार भरी बातें भी आपको कही है, लिखी है, बोली है, या आपको बोलना चाहता है बहुत कुछ, या लव लेटर देना चाहता है, अपने मन की बात बताना चाहता है। गेटिंग द इंटेल, गॉसिप्स बहुत है भाई आप दोनों के बीच में, लोग बहुत है जो गॉसिप कर रहे हैं आपके रिश्ते के बारे में। ऑफर ऑफ लव, ये पर्सन आपको ऑफर दे सकता है या तो कोई न्यू ऑफर आपको आ सकता है। सीक्रेट एडमायर भी यहाँ पे एक आपका कोई सीक्रेट एडमायर हो सकता है या फिर इनका कोई सीक्रेट एडमायर हो सकता है जिसकी वजह से ये चीज़ें हुई, ख़राब हुई। वो सिर्फ सीक्रेट एडमायर ही है शायद, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है उसका रिश्ता उस फीमेल के साथ, मे बी। ठीक है, तो फिलहाल ये आपका डिसीजन है कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो ये थी आपकी रीडिंग वर्गो। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.